हेलो स्टुडेंस आज हम लोग सुरू करने वाले हैं मैंगनेटिजम एंड मैंटर्स ओके यह बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर है कही सारा कॉंसेट यहां पर सीखने को मिलेगा तो इसका स्टार्टिंग कहां से होता है वह हम लोग देख लेते कि से बैक्ग्राउंड क्य है ओके तो हम लोग क्या करते हैं जो और लेड़ी हम लोग रिजल्ट हमारे पास है उसी को थोड़ा से अनलाइज करते हैं देखो यहां पर एक सर्कुलर करेंट करिंग लूप है ओके सर्कुलर करेंट करिंग लूप है तो सर्कुलर करेंट करिंग लूप के लिए अगर ऐस ऐसा लूप है तो उसके axis में किसी point में कितना magnetic field बनता है वो हम लोग को मालूम है वो हम लोग यहां पर लिख लिए क्या लिख लिख लिए mu 0 i a square divided by 2 into a square plus x square whole to the power 3y2 x मतलब क्या है x x मतलब इस point का distance कहां से center से along the axis यह मतलब radius of the coil and capital N is the number of turns okay यहाँ पर capital N भी multiply हम क्या रो सकते हैं capital N मतलब number of turns okay जितना turn होगा उतना गुना हो जाता है और अलग कुछ बात नहीं तियह हो गया magnetic fields at an axial point magnetic field at an axial point इतना बंता है और लेट हम लोगों पता है नया कुछ चीज नहीं है अगर इस special case में क्या होता है if x is very very less than a अगर जो x है मतलब जितना दूरी में हम लोग calculate कर रहे हैं इस sorry very very good than a मतलब वो distance इसके radius के compare में बहुत ज्यादा होगा मतलब इसका radius बहुत छोटा है और मैं हम लोग क्या कर रहे हैं बहुत दूर जाके magnetic field determined कर रहे हैं तो x बहुत ज्यादा है in comparison of the diamonds of the circle ओके तो इसके लिए क्या होगा इसका equation क्या हो जाएगा हम लोग approximate equation निकाल रहे हैं तो magnetic field का value जो है लगबग क्या निकल जाएगा देखो mu 0 i a square n divided by 2 क्यूंकि a बहुत ही छोटा है x के compare में तो x square के compare में a square तो और छोटा हो जाएगा यह अगर 10,000 होगा तो 10,000 के साथ 10 जोड़ना और ना जोड़ना क्या है बराबर के बात है 10,000 प्लस 10 you can roughly say it 10,000 सो यह दो मिला के क्या हो जाएगा अल्तिमेटली approximately it is x square हो जाएगा और उसके ऊपर क्या लगएगा 3y2 ओके अब यह जो लगेगा इसको हम लोग यहां पर करते हैं जगा तोला सा कम है तो इसको हम लोग यह क्या हो जाएगा आप देखो इसको हम लोग क्या से लिखते हैं new 0 by 4 pi यहां पर पाई नहीं था पाई इंट्रूड्यूस किया तो ओपर एक पाई देना पड़ेगा और 2 pi और a square पहले सी है multiplied by i n है ठीक है and divided by x cube ठीक है इसी को थोड़ा सा modify कर लिया है अलग कुछ नहीं लिख रहे हैं यहां पर 4 एक पाई यहां पर दिया तो यहां पर दिया वह एक ही बात है यहां पर 4 दिया तो यहां पर 2 देना पड़ेगा क्योंकि यहां पर 2 है थोड़ा सा एड़ेस्ट कर लिया ते बन गया हम लोगा constant constant क्या होता है mu 0 by 4 5 ते हो गया इसका relations अब देखो यह जो पाई स्कूर है यह क्या है एरिया है कि नहीं है किसका एरिया इस हर्गुला लोग का एरिया क्या है पाई स्कूर इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं mu 0 by 4 पाई थोड़ा सा ठीक करके लिखते हैं n i a divided by x q इसको हम लोग फोकस करेंगे एक constant multiplied by n i a by x q तो यह हो गया एक езult जो रेजल्ट हम लोग के पास था उसी को अनालाइज चीया ओकई अब हम लोग क्या करते है इलेक्टिक फील में जब पढ़े थे इलेक्टिक डाइपोल उसको थोड़ा सा फोकस करते है उह पर हम लोग देखे थे कि हमारे पास एक इलेक्टिक डाइपोल है जिसका डाइपोल मोमेंट P है दोनों का बीच का डाइपोल का डिस्टन्स 2D है और R डिस्टन्स दूरी पे कितना बनेगा 2PR by R स्कार मेंड़ से इसको होल स्कार ये क्या है end-on position है किसी भी डाइपोल के end-on position में कितना electric field बनता है वो electric field होगा वो इतना बनता है पहले सी हम लोग को मालूम है वो नया कुछ चीज़ हम लोग टिराइप नहीं कर रहें तो क्यूंकि हम लोग यहाँ पर कि इस्टेंस को एक समान रहे है तो यहां पर लोग डिस्टेंस को एक समान सकते एक स्वेशन दूर करने के लिए ठीक है तो मुझा कर रहे है आर के जगा लिए एक सेरे कोई बात नहीं आप देखो अच्छे से देखो यहां पर इस्पेशल केस अगर होगा कि एक सिसन् भेरी भेरी गुटत देन इसको भी आमनों क्या करते हैं चैंज कर देते क्या कर देते हैं एकड़ देते हैं ठीक है एफ एकष भी घटत देन ए अगर जो एकस है मतलब जितना डिश्टन्स हम लोग एक्टिफिल कैलक्पूलेट कर रहे हैं वह अगर इसका अधा डिस्टन्स है या फिर एक इस कॉंप्यर में बहुत ज्यादा होगा तो उसके लिए क् कुछ बदला वाएगा देखो यहां पर नोटेशन जो है वो अलग-अलग हो सकता है एक स्क्री जगा तुम जेट बठाओ को कोई बाद नी कॉंसेप्ट से होना चाहिए तो यहां पर हम लोग सिमिलारीटी लाने के लिए एक यह कि इसका डिस्टन्स टुए है और एक डिस्ट अज भास के एक स्क्वर एक स्क्रीव ठीविश कर फूर एससब कुछ आईगा जाए इसको 2p by x q हो जाएगा ठीक है अच्छे से देखना यहां पर डाइपोल मोमेंट का डाइरेक्शन की दा है डाइपोल मोमेंट का डाइरेक्शन होता है डाइपोल मोमेंट का डाइपोल मोमेंट जो है उसका भी तो डाइरेक्शन है और उसके लिए कितना इलेक्टिक फिल्ड बनता है जो एलेक्Тिक डाइपोल्स इलेक्टिक ziękरेट करता है तो उसका जो expression है एकस्प्रेशन उसके साथ एक करेंड कर इ Dz real को आइन में जो एकस्प्रेशन और सिमिलाइटी है हम लोग देख से हैं कि ये जो रिएक्षण है इसके साथ इसका f propriety क्ल सामेरे यहां पर क्या वेक constant है रहन requisite लेकिन constant यहां पर है नीचे एक सुपे यहां पर न आपर थू है याँ थे तू है यान पर मिटू है हाया यहां पर हाइगे है यहां पर पी है यहनपर इब इन आई एह तो एक सिमिल talking है constant to p by x cube यहाँ पर क्या है constant to something by x cube मतलब there is a nice similarities between these two okay electric dipoles उसके लिए यतना field बन रहा है और एक current करिंग लूप उसके लिए यतना magnetic field बन रहा है दोनों के एक similarity है तो हम लोग बोल सकते है क्योंकि इसका नाम electric dipoles है तो यहाँ पर इसका नाम क्या होगा electric magnetic dipoles मतलब क्या है similarity के बयदे से हम लोग बोल सकते कि क्या हो सकता है जो loop ए हम क्रेंग लूप वह magnetic dipoles के हिसाब काम कर रहा है ऐसे magnetic dipoles magnetic dipoles क्या होता है magnet होता है बार मैंट उसका हम नूग पढेंगे तो, donut जो काम करता है वही काम कौन करता है current करिंग 9 करता है हम लोग और लेटी दिख चुके है कि करेंट से मेंगनेटिक फिल्ड को डिस करता है तो मेंगनेट का जीत जैसे जो काम है मैंगनेट जो है वो क्या है डाइपॉल है उसी का काम यह कर रहा है मतलब दोनों के बीच में एक सिमिलाइटी है तो इसको हम लोग इलेक्टिक य 함 गया तो यहां पे सिमिलाइटी है अब यहां पे क्वेश्चन आता है कि एक सिमीलेटी होनके से क्या होता है हमलोग कोई भी कॉन्nymi lesson बना असकते तो को इसी तरह सिमिलाइटी हो गया लेकिन हम लोग को Slow kore existing हो पड़ेगा इहां पे अगर अगर एक डाइपॉल को हम है इतना टोर्क सम्ठिंग्न क्रोस्मीन तो यहां पर जो टाम है यहां पर वही का हो रहा है यहां पर पर एक.शम अरहे मतलब कोई हैं नहीं है एक में chicos को लोग गट्रों में तो करेंट करिंग लुप को यहां पर देखते है कि जो यहां पर प्सी है तो यहां पर प्से'dal कर रहे हैं यहां पर प्सेटीड था यहां पे मैंग्नेटिक मोमेंट कर सिंदेटीफ फिल्ट तो यहां पर क्या होना चाहिंगْ कि current carrying loop is equivalent to magnetic dipole magnetic dipole and dipole moment is given by इसका dipole moment का formula क्या होगा magnetic moment भी बुल सकते है magnetic dipole moment actually इसको क्या करते है magnetic dipole moment या फिर हम लोग magnetic moment भी बोल सकते हैं तो क्या होगा वहाँ पर जो P का काम कर रहा है यहाँ पर उसका काम कौन कर रहा है एन आई ए मतलब यहाँ पर जो magnetic moment होगा P is equal to N I A vector यहाँ पर P vector होगा मतलब dipole moment लेकिन यह तो electric dipole moment यह क्या है magnetic dipole moment तीसे लिए यहाँ एक सफिक्स देंगे क्या सफिक्स पी एम दोनों का ही सिम्बल पी है लेकिन यहाँ पर सबीक सेम देंगे तो डिस्टिंग्विस इट फ्रॉम्द एलेक्टिक dipole तो पता चलेगा कि की magnetic dipole moment के बात कर रहे हैं तो कोई भी करेंट करिंग लूप वह क्या होता है as a magnetic dipole moment काम करता है और उसका माहिए में डाइब लोगन क्या होता है current multiplied by area obviously there is a n number of turns current multiplied by area okay picture form family clear some of a guy they ho yeah is kind of a formula tickets अब अगर वहां पे charge here minus q plus q to your baby magnetic charge on a ticket वहां पे क्या था यहां पर देगो डाइपर मुंद कीदर है यहां पर माइनास और प्लास सो मुहां पर थेको डाइपोल मॉंद CD करें के लिए क्या होता है सब फिंगर्स कारें के Direction डिसाइड करते हैं था अम मैगनगेटिक फील ति इसका मैणेटिक फिल इह मिदर होगा तो यह चो डिपल मोमेंट है ठीक है तो इसके लिए चार्ज ना चाहिए यहाँ abeth-a player लोगा माइणा स्क्रूल लेकिन ए तो सिंपल झाधनी यह मैंगनेटीक चारज है इसलिए इसके में स्मॉल यहाँ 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 पे दोरों में similarity है तो बाकी चीजों में similarity होगा यहां पर प्लास की और माइनस क्यों सेपरेशन होगा तो भी जाके डाइपल मोमेंट बनेगा तो एक क्या है लूप भी वही काम कर रहे है लेकिन उसका equivalent क्या है प्लास क्यों माइनस क्यों चार्ज भी है ठीक है हम लोग बोल सकते हैं यहां पर क्या है मैंगेट हैसे बार मैंगेट मतलब एक मैंगेट को एक काम है लूप मतलब बनेगा सेम होगा समझ में आ गया so current carrying loop is equivalent to a magnetic dipole and its moment is current multiplied by area यह बहुत यह अच्छे से याद रखना current multiplied by area is the magnetic moment और यहाँ पे magnetic moment के सिना होगा वहाँ पे जो जो मतलब टाम था यहाँ पे भी वही वही टाम हम लोग को मिल जाएगा वहाँ पे क्या था electric dipole moment क्या था जो पी था charge multiplied by distance between them यह था यहाँ पर क्या हो जाएगा magnetic moment pm is equals to magnetic charge qm multiplied by 2a इसको कुछ पगड़ लेता है 2a पगड़ लेता है length of the bar magnet अगर हम लोग बार मेंगनेट लेके काम कर रहे हैं तो यह बहुला फर्मुलाइपलाइब ले लेंगे तो क्या हो जाएगा करन्ट माल्टिक राइट बें होगा लेकिन दोनों का एक्वेलेंस है मतलों ओजा जो काम करेगा यह भी बोई करेगा ठीक है तो पी निकल गया अच्छा वहां पर जो को यलेक्टिक फिल होता है यहां पर मैंगेटिक फिल बनेगा क्या होगा चेंट इसकीज़ निकल जाएगा और क्या होगा वहाँ पे जैसे की P cross E टॉक लगता यहां पे टॉक का वेलो के ना होगा पी क्रॉस इने होगा यहां पर पी एम magnetic moment cross not E it is B magnetic fields बतलो हर चीज का एक equivalence मिलेगा electric field में जो जो चाह magnetic field में भी equivalence मिलेगा ठीक है समझ मां गया so this is all about equivalence of electricity and magnetism okay current carrying wire होता है वो क्या होता है as a dipole काम करता है magnetic dipoles ठीक है real life में मिलने वादा magnetic dipole क्या होता है magnets होता है magnet बार magnet ऐसे बार मेंगनेट होता है ठीक है बार मेंगनेट होता है यहां पे क्या रहता है qm यहां प्लास qm रहता है यह जो पोल है इसको हम लोगों क्या वोलते हैं नौर्थ पोल और यह जो पोल है इसको हम लोगों क्या बोलते सच फोल ठीक हैं टे हो गया naturally हम लोग के बार मेंगनेट हम लोगों मिलता है और ऐसे होता है अच्छा लाइने सो फोर्स कैसे निकलता है जो एलेक्टिफ फील में रूल था वही encourage Dir निकलता है और नेगरदिफ चाज में अंदर जाता है मतलब एक पॉजब चार्ज को अगर ओलेक्टिक फिल में रखें गहें तो जो बो जो path follow करता है वह क्या होता है lines of force होता है magnetic lines of force हम लोग कैसे ड्रो करेंगे एक north pole को रख देंगे magnetic film में तो वो जो path follow करेगा वह हो जाएगा इसका lines of force तो यहां पर क्लाइन सब्सक्राइब कैसा होता है ऐसे होता है पॉस्टिप से निकलता है इसे आंदर वह ऐसा क्यों हुआ उसको देखना पड़ेगा नेट रेजल्टेंट देखना पड़ेगा क्यों हुआ वह हम लोग इलेक्टिक फिल्म में बात कर चुके है ठीक है वह उसको थोड़ा सा देखना फिर यह होगा अच्छा दोनों कभी इंटर्सेक्ट नहीं करता है उसको यह रखना है लाइन सोफ फोर्च है उकल कभी इंटर्सेक्ट नहीं करता ऐसे लाइन सो फोर्स बनेगा अप्रोक्सिमेटली ठीक है इसके अंदर जाता है इन साउथ फोल है ठीक है ऐसे लाइन सो फोर्स बनता है मैंगेटिक से मिलेल्ली कराइण खिरिंग लूप में ऐसे लाइन सोफ भनेगा जो करेंट करींग लूप है उसका अगर हम लोग लाइन सो फोर्स बनाएंगे तो वो क्या होगा क्यूंकि ए 2 एक्वेडर मेंगेट करेंग लूप दोनों तो इसका भी लाइन सो फोर्ष क्यासा रोगा इसका होगा एक दम सीमिलर का होगा और बीच में तो इस्टेट होता है वो हम लोगों पता है हुआ है कि अ कि कि ऐसे होगा मतलब एक ही तरह का दिखने का होगा तो नहीं ठीक है यह तो सिंग्यल करेंट करिंग लूप है अगर हम लोग एक सॉलिनोइट का बात करेंगे सॉलिन में क्या होता है सॉलिन क्या होते कालेक्सण और करेंग रिगउप बहुत सारे लूप बना के स्थर्डर बनता है तुछ का मैंने टिक धटम यही क्त आक बन जाएगा क्रेंगा थीक यजड होता है या फिर करेंट करिंग लूब दोनों एक ही बात है यहां पर एक टान है और एक मैंगनेट दोनों एक्यूवेलेंट है दोनों का ही काम है है magnetic field produce करना और दोनों ही क्या करता है magnetic field produce करता है ठीक है तो दो क्या है equivalence है तो current carrying loop is equivalent to a magnetic dipoles magnetic dipoles जो काम करता है current carrying loop भी वोई काम करता है जैसे कि हम लोग electric field में potential energy हम लोग calculate किये थे कि अगर हम लोग पास electric dipole moment है उसको हम लोग electric field में रखेंगे तो उसमें कितना potential होगा potential energy होगा वो क्या होता है minus p.e तो यहाँ पे भी क्या होगा वो यह relation आने वाला है minus p.b होगा तो वो कैसे होगा वो derive हम लोग कर लेते हैं माल लेती कि हमारे पास एक magnetic field है इधर और एक dipole moment ऐसे रखा हुआ है minus q charge है और plus q charge है यहाँ पे magnetic charge इसलिए एम सब्सक्राइब से प्लास qm और माइनस qm इसका मतलब क्या है प्लास का मतलब है north pole और माइनस का मतलब है साउथ pole सब्सक्राइब और जो इसका टाइपल मोमेंट है वो नेगिटिव से पॉजिटिव तक इधर है में बात कर रहे हैं तो यह magnetic moment है और एंचा मेंटिक फिल्स दोरों का बीचे में एंगल है थी ता तो इस situation में इसके इसके ऊपर लगने वाला टॉर्क कितना एंस के ऊपर लगने वाला टॉर्क किया है कितना लगता है बोलो टॉर्क किकुस्टू पी क्रॉस ए मतलब किया होगा पी बी साइन थिटा यह की जवाब भी आईगा इतना यह से वह टॉक लग रहा है अगर इसको आम लोग इधर घुमाएंगे टॉर्क इधर लग रहा है टॉक तो इसके लोग वाइस रखेकर ना पी क्रॉस भी करो पी इधर और वी इधर तो पी करके एंटी क्लोक वाइस घुमाने के कोशिस करेंगे तो कितना काम करना पड़ेगा सो वार्ग डान वाई एक्स्टरनल एजंट तो रोटेट एट फर्दर वाई दीधिता एंगल इतना एंगल है थर्टी डिग्री है उसको थर्टी से थर्टी वान बनाना आए तो कितना काम करना पड़ेगा तो डी डावलू मतलब छोटा सा वागदान एक कुस्टो क्या हो यहां पे बात समझने का चीज है लीनियर मोशन में क्या होता है फोर्स माल्टिप्लाइट बडिस्प्लेस्में क्यूंकि हम लोग एंगुलर केस्ट कर रहे है तो यहां पर क्या आव जगा टाव डी थिटा ठीक है और टाव डी थिटिटा क्या है एक ही डिरेक्सिन में इसलिए माइनस ने आया टाव कि इदर लग रहा है जो हम लोग टाव बाहर से लगा रहे वो इधर और डिस्प्लेस साइड में गुमाना होगा तभी जाके होगा तो टॉर्क एक्सटनल के जगा हम लोग वही वहला टॉर्क हम लोग डाल सकते हैं पी सरी पी भी होगा साइन थीटा इंटू दीटिटा ओके अगर हम लोग इसको माल लेते की 30 डिग्री से 60 डिग्रे करेंगे तो कितना वाग ड to make angle from theta 1 to theta 2 कितना वागना होगा इंटिगेशन करना पड़ेगा इसका कहां गता कि1 से समुलन से 2 तक किशाएँ जाते कि तीनस से क्या दोत हैं यह calculation हम लोग already कर चुके हैं electric field में तो क्या होगा minus pm b एक बार theta 2 बैठाएंगे cos theta 2 minus cos theta 1 इस minus को थोड़ा से adjust कर देंगे तो ultimately क्या निकल जाएगा pm multiplied by b cos theta 1 minus cos theta 2 यह क्या है अच्छे सा अगर लिखना होगा इसको क्या लिखेंगे है w external to move it from theta 1 to theta 1 theta to theta one say theta 2 ले जाने के लिए external force को इतना काम करना पड़ा तो ओफस्टनल कर और चैनल चहीं इसका energy तो क्या हो और घर यो गहार जाता है और जिसके उपर काम किया जाता है उसका energy बढ़ जाता है तो क्या नाच्रूल है तो क्या energy आ जाएगा क्या एनर्जी आ जाएगा पोतेंशी ऐन्सेल गांची तो पोतेंशिल नगी ऑफ यह एक बात हम लोग डिसकस कर चुके एलेक्टिक फिल में कि डाइपोल कौन सा पोजीशन में पोटेंशल एनर्जी जिरो होता है पाई बाई टू में होता है क्यूं होता है वो भी हम लोग explain कर चुके है ठीक है तो हम लोग क्या करते है ठीटा 1 के जगा हम लोग यहां पर यहां पर नियूमेरिकल आ सकता है तो हम लोग क्या करेंगे कि चेंज इन पोटेंशल एनर्जी इस सबसे याद रखना है हम लोग एक चीज हम ऐसे याद रखना है कि वागदान बाई एक्स्टनल एकुस्टू चेंज इनर्जी बाहर से कोई अगर काम करेगा तो उसके इनर्जी घट जाएगा वो सिस्टेम के उपर चलाया जाएगा ठीक है एनर्जी खतम नहीं हो सकते है उसको क्रियेट भी नहीं क्या सकता है वो ट्रंसफर हो सकते है एक जगा से दूसरे जगा अगर मैं इस चौक को ऐसे फेक दूंगा तो मेरा एनर्जी घट जाएगा क्योंकि कि मैं काम कर रहा हो और इसके एनर्जी बड़ जाएगा जाएní काहिए उसमें आ जाएगा है ठीक है तो मतलब एक से एक बॉड़ी से बढ़ीOS तक एनर्जी ट्रंसफर हो जाता है कैसे काम करने से तो yht डेलट ए है अगर हम लोग इस में क्या लगार सकते यहां पे जोबी डेरिवेशन होगा काई वहां पे काई दिरे दिरे काम कर रहे हैं और नेट फॉर्स हमेशा जीर होना चाहिए है इसमें निमेरिकल आ सकता है बहुत ध्यान से करना होगा Gauss's law in Magnetism Magnetism में Gauss law का क्या form होता है वो हम लोग देख लेते हैं electric field में क्या था एक close surface के थूरू जितना flux बनता 5 is equals to e.dso का integration वो क्या होता है qn close by epsilon 0 मतलब उसके अंदर रहने वहला charge जितना भी charge रहेगा divided by epsilon 0 ठीक है लेकिन magnetic field के case में जो flux होगा वो क्या होगा टोटल magnetic flux through any close surface is always 0 क्यों 0 होगा क्योंकि वहां पर जो charge है यहां का charge का concept तो है लेकिन चार्ड यहां पर single charge नहीं मिलता magnetic charge single नहीं मिलता वो क्या मिलता प्यार में मिलता है सबसे चोटा पाने बाला magnet क्या होता है दो उसमें दो चार्ज रहता है magnetic dipoles plus or minus अगर एक magnet रहेगा तो उसका north-south दोन भी रहेगा तो अगर उसको इसके अंदर डालाइंगे तो इसमें plus भी आ गया माइनस आ गया दोनों मिला के क्या हो जगा मतलब अंदर कुछ dipole होगा भी तो भी यहां पर कुछ टाम नहीं आएगा क्योंकि ने चारज ओं अंदा डाइपोल क्या होगा वांदा सर्फेस क्या होगा हमेसा क्या होगा जीर होगा मेंनेटी केस में इसलिए क्या होगा गॉसलाइन मेंनेटिजम क्या होता है टोटल मेंनेटिक फ्लास्स त्रू एनी क्लोस सर्फेस इस अलवेस जीरो